Welcome to you all. मैं Sikandar Prajapati आ गया हूं आप लोगों के लिए लेकर सबसे जबर जबरदस्त वीडियो जो कि अभी सबसे ज़्यादा चर्चा में है। दोस्तों वो वीडियो है क्या? वो है WhatsApp की नई पॉलिसी। दोस्तों WhatsApp की नई पॉलिसी सभी को अचंभित कर दी है और सभी के मन में ये बात जरूर होगी कि भाई नया पॉलिसी एस नए पॉलिसी में ऐसा क्या है जो सब माने सभी जगह इसी के बारे में बातचीत हो रही है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम वही जानेंगे कि WhatsApp की नई पॉलिसी है क्या। दोस्तों बहुत सारे पॉइंट्स है, बहुत सारे डिटेल्स है, मैं आपको इन शॉर्ट बता दूंगा। उसके बाद आप डिटेल्स पूरा पढ़ के हमारे इस वीडियो से total one by one total details आप जान सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उससे वीडियो स्टार्ट करने से पहले, डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कह दूं, यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो फटाफट ऐसे वीडियोस पाने के लिए, ऐसे वीडियोस की notification पाने के लिए फटाफट हमारे चैनल को Subscribe कर दीजिए, वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। और पूरा स्टेटस जानना है, पूरे पॉलिसी को जानना है तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा का पूरा देखिए। दोस्तों स्टार्ट करते हैं। देखिए जो नई पॉलिसी है, सबसे पहले क्या है दोस्तों, आज WhatsApp की 2020 तक कोई ऐसी पॉलिसी नहीं थी। वहाँ पे normal end to end, end to end क्या होता था कि हमारी जो डेटा है वो सिक्योर होता था। लेकिन 2021 में, 2021 में WhatsApp ने डायरेक्टली आपसे कह दिया है कि आपका कोई भी पॉलिसी, सॉरी, कोई भी डेटा हमारी पॉलिसी के अकॉर्डिंग, नई पॉलिसी के अकॉर्डिंग कोई भी डेटा आपका छिपा नहीं रह सकता। आपका अकाउंट इंफॉर्मेशन हमारे पास रहेगा, आप क्या मैसेज करते हैं वो भी हमारे पास रहेगा, डिलीवर्ड अनडिलीवर्ड सारी मैसेजेस के इंफॉर्मेशन हमारे पास रहेंगे। मीडिया फॉरवर्डिंग, यदि आप कोई फोटोज, कोई यूट्यूब वीडियोस, कोई, कोई भी वीडियोस आप किसी को WhatsApp के माध्यम से शेयर करते हैं तो आपकी की सारी इंफॉर्मेशन हमारे पास रहेगी। मतलब आपके डेटा का टोटल डिटेल्स WhatsApp के पास रहेगी, जो कि अब तक नहीं रहती थी। लेकिन अब से क्या होगी, 2021 से वो आपके पास आपके सारे डेटा को वो अपने पास कलेक्ट करके रखेगी। दोस्तों आपका अकाउंट का टोटल इन्फॉर्मेशन, मतलब आपके कॉन्टैक्ट डिटेल्स में कौन-कौन है, टोटल डिटेल्स WhatsApp के पास चली जाएगी। आपका मैसेजिंग, अनडिलीवर्ड और डिलीवर्ड मैसेजेस, मीडिया फॉरवर्डिंग, सब कुछ उसके पास होगा। उसके बाद दोस्तों आप कौन सा कनेक्शन यूज करते हैं, कौन सा सर्विस यूज करते हैं, आपका कनेक्शन एयरटेल का है, वोडाफोन का है, जियो का है, टोटल डिटेल्स अब से WhatsApp के पास होगी।
आपके टोटल आप कौन सा देखिए स्टेटस इंफॉर्मेशन है, आप कौन सा फ़ोन यूज़ करते हैं, कौन सा वर्जन यूज़ करते हैं, कौन सा आप सर्च इंजन यूज़ करते हैं, कौन से सर्च इंजन ज़्यादा आप यूज़ करते हैं और ज़्यादा कौन से कंटेंट आप सर्च करते हैं, आईपी एड्रेस, आपका टोटल डिटेल्स 2021 में WhatsApp लेना चाहती है। और उसने अपने टर्म एंड कंडीशन में टोटल चीज ओपनली बोल दिया है कि भाई यदि आप हमारे टर्म एंड कंडीशन को मानते हो तो WhatsApp यूज करो, अदरवाइज लिव it, छोड़ दो, यूज करने की कोई जरूरत नहीं। तो दोस्तों ये एक तरफ से सही नहीं है, as per my point of view, मेरे हिसाब से ये सही नहीं है, क्योंकि मेरा जो डेटा है दोस्तों वो हमारे पास सिक्योर होना चाहिए, लेकिन अब वो नहीं रहेगा। इससे बेटर है हम कोई और ऐप्स यूज करेंगे, जैसे सिग्नल, ये भी बहुत अच्छा मतलब कि एप्लीकेशन जिससे आप मीडिया अपना WhatsApp की जैसा ही वर्क करती है, आप उसको इंस्टॉल करके उससे आप अपना सब कुछ कर सकते हैं, मैसेजिंग, वीडियो कॉलिंग, सब कुछ जैसे ही आपका WhatsApp वर्क करते थे सेम। तो दोस्तों अब से क्या होगा, WhatsApp में आपकी कोई भी चीज़, कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी फाइल्स सिक्योर नहीं है। आप जितना कस्टमर से बात करते हैं, नहीं करते हैं, क्या भेजते हैं, नहीं भेजते हैं, जो भी इंफॉर्मेशन आप WhatsApp के माध्यम से सेंड करेंगे, सब कुछ WhatsApp के पास सारी डेटा का इंफॉर्मेशन चला जाएगा, जो कि ये दोस्तों हमारे हिसाब से गलत है। देखिए ऑटोमेटिक ऑटोमेटिकली कलेक्टेड इंफॉर्मेशन, आपका जितना इंफॉर्मेशन रहेगा सब WhatsApp अपने पास कलेक्ट कर लेगा। वो आप कौन सा आईपी एड्रेस यूज़ कर रहे हैं, कौन सा मोबाइल नेटवर्क आप यूज़ कर रहे हैं, कौन सा ब्राउज़र आप यूज़ कर रहे हैं, क्या स्ट्रेंथ है, बैटरी लेवल क्या है, सिग्नल स्ट्रेंथ क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम इंफॉर्मेशन, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम आप यूज़ करते हैं, मतलब हार्डवेयर मॉडल, मतलब आपके फ़ोन आप जो यूज़ करते हैं, टोटल का टोटल इंफॉर्मेशन अब से WhatsApp आपके अपने पास कलेक्ट करके रखना चाहती है। मतलब टोटल इंफॉर्मेशन अब से सारे डिटेल्स आपको उसके पास देना पड़ेगा, जो कि गलत है दोस्तों। मैं बार बार यही बोल रहा हूँ कि हमारा जो डेटा है वो हमारे पास सिक्योर होना चाहिए, न कि किसी और के पास। और ये भी गारंटी नहीं है कि वो इन्फॉर्मेशन सिर्फ इंडिया में रहेगी, इंडिया से बाहर भी जा सकती है, यूएस भी जा सकती है। वो लोग क्या करेंगे, उस डेटा को सेल भी कर सकते हैं, उस डेटा का मिसयूज भी हो सकता है, उस डेटा का मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों इसमें। तो अब WhatsApp जो पहले उसका जो टर्म एंड कंडीशन था, जो पॉलिसीज था वो ठीक था, लेकिन अब जो पॉलिसीज है वो बिल्कुल सही नहीं है। आपका डेटा अब अनसिक्योर रहेगा यदि आप WhatsApp यूज़ करते हैं। तो मैं ये नहीं कहता आप WhatsApp यूज़ मत करिए, ये जो टर्म एंड कंडीशंस है, पॉलिसीज है, उसके अकॉर्डिंग आप समझ लीजिए, पढ़ लीजिए। और आपको लगता है कि नहीं हमें ये टर्म एंड कंडीशन को एग्री करना चाहिए तो आप एग्री करिए, यदि नहीं करना चाहिए तो आप किसी और ऑप्शंस में भी जा सकते हैं, मूव कर सकते हैं। लोकेशन इंफॉर्मेशन, आप कहीं कहाँ पे रहते हैं, आपका लोकेशन स्टेटस भी उसके पास चला जाएगा। यदि आप लोकेशन इंफॉर्मेशन ऑफ करके रखते हैं तो भी वो पता कर लेगा, तो भी वो इंफॉर्मेशन उसके पास आ जाएगा कि आप कहाँ पे, कहाँ से कहाँ रहते हैं, कहाँ से आप यूज़ कर रहे हैं मोबाइल फ़ोन्स को, टोटल आप कहाँ किस जगह से आप WhatsApp यूज़ कर रहे हैं, वो टोटल इन्फॉर्मेशन उसके पास जाती रहेगी। कुकीज़ जो हिस्ट्री है, आप क्या क्या यूज़ कर रहे हैं, क्या क्या नहीं यूज़ कर रहे हैं, टोटल इन्फॉर्मेशन उसके पास चली जाएगी। और सबसे बड़ी बात क्या दोस्तों, थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन, जैसे कि हम कोई यूट्यूब पे वीडियो भेजें, मीडिया फाइल्स हम भेजें, और उन देखते होंगे आप सब कभी कि Facebook से भी ऐसा होता है कि हम लोग जब यूट्यूब का कोई वीडियो जब प्ले करते हैं तो वो यूट्यूब में जाके नहीं खुलता है, कोई एक थर्ड पार्टी मतलब कोई एक यूट्यूब के जैसा ही रहता है, वहाँ हम शो वो वीडियो देख पाते हैं। तो वही, तो थर्ड पार्टी के पास भी ये इंफॉर्मेशन जा सकती है। मतलब आपका जो इंफॉर्मेशन है वो आपके पास तो है, आपसे WhatsApp लेगी, WhatsApp थर्ड पार्टी को भी वो दे सकती है। आपके टोटल इंफॉर्मेशन को जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो थर्ड पार्टी के पास भी जा सकता है। मतलब आपका डेटा जी सिक्योर है, सिक्योर नहीं भी रहने का मैक्सिमम चांसेस है। तो पॉलिसी काफ़ी खतरनाक है दोस्तों, तो इसको समझ के बढ़िया से पढ़ के पूरा अंडरस्टैंडिंग करके यदि आपको लगे कि नहीं हमें WhatsApp टुडे ऑनवर्ड्स यूज़ करना चाहिए तो आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप किसी और ऑप्शंस में जा सकते हैं। 8 फरवरी 2021 के पहले दोस्तों यदि आप इस टर्म एंड टर्म कंडीशन को यदि एग्री नहीं करते हैं तो आप WhatsApp यूज़ नहीं कर पाइएगा, ये भी WhatsApp ने कह दिया है क्लियरली। तो मैंने जो बताया third party, Facebook, WhatsApp, Facebook, WhatsApp, Facebook सब टाई अप है, ये आपके इंफॉर्मेशन को Facebook से शेयर हो सकता है। ठीक है दोस्तों, न हो सकता है क्या हो गए ही। ठीक है दोस्तों, तो ये सब सारी चीजें हैं जो कि WhatsApp ने नए term and condition, terms and policies में ये सारी चीजें कवर्ड अप है। तो आप बढ़िया से इस पॉलिसी को जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। और हमारे इस वीडियो में पूरी डिटेल्स है दोस्तों, मैं इन शॉर्ट आपको सारी चीज़ें समझा दे रहा हूँ। मतलब आपके हार्डवेयर से लेके सॉफ्टवेयर से लेके आईपी एड्रेस से लेके सर्च इंजन जो भी आप करेंगे WhatsApp के थ्रू, आप अपने मोबाइल फ़ोन से सारे इंफॉर्मेशंस डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप किसको दे रहे हैं? आप WhatsApp को दे रहे हैं। और WhatsApp उस डेटा को बहुत तरीकों से यूज कर सकता है, हजारों तरीकों से उस डेटा को यूज करेगा। दोस्तों ये जो टर्म एंड कंडीशन है नए बहुत ही खतरनाक है, जिसकी वजह से आज अभी के सबसे ज़्यादा यही सभी के चर्चा में है कि भाई WhatsApp का ये नया पॉलिसी आखिर रीज़न क्या है। तो रीज़न हमें भी नहीं पता दोस्तों, बस हमें ये था कि हमारे ऑडियंस तक हमें ये इन्फॉर्मेशन पहुंचाना था, हमने ये वीडियो बनाया ताकि आपको ये इन्फॉर्मेशन पता चले, आप जाने कि उसके पॉलिसीज में क्या अच्छी चीज़ें हैं क्या खराब है। ये सारी इन्फॉर्मेशन वो आपके अदर सर्व आवर सर्विसेज, आपकी जो सर्विसेज हैं, safety security and integrity, no third party banner ads, business interactions, मतलब total one by one total जितनी भी इंफॉर्मेशन आप अब तक आपके पास सेफ थी, अब वो आपके पास सेफ नहीं रहेगी। टोटल आप वन बाय वन टोटल चीज़ें अब आप वो आप सोचेंगे कि हमारे पास सेव है, लेकिन अब सिक्योर नहीं है, वो शेयर होती रहेंगी यदि आप WhatsApp यूज़ करते हैं। और 8 फरवरी 2021 के पहले यदि आप एग्री कर लेते हैं तो आप WhatsApp उसके बाद यूज़ कर पाइएगा, अदरवाइज आपका WhatsApp बंद हो जाएगा। ये पॉलिसीज में क्लियरली मेंशन है। आपका जो भी इंफॉर्मेशन है वो आप एग्री करेंगे, इसका मतलब आप पूरा उसके पास शेयर कर रहे हैं, उसके टर्म एंड कंडीशन को आप ओबे मान रहे हैं। Send your information to those with whom you choose to communicate, आप जिससे बात करना चाहते हैं उसके पास आप इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। किसी अकाउंट्स, और दोस्तों और भी बात, WhatsApp पे अकाउंट भी ओपन किया हुआ है, मतलब आप वहां से यदि आप पे करते हैं, आप उसके ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपके bank details, IFSC code, account number, कितना अमाउंट आप ट्रांसफर करते हैं, टोटल इंफॉर्मेशन आप डायरेक्टली इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली क्या डायरेक्टली आप उसको दे रहे हैं, वो टोटल इंफॉर्मेशन आपसे ले रही है। मतलब आपके बैंक के सारी डिटेल्स, आपने किसको ट्रांजेक्शन किया, कितना ट्रांजेक्शन किया, किस अकाउंट में आपने ट्रांजेक्शन किया, मतलब टोटल डिटेल्स, टोटल इंफॉर्मेशन आप डायरेक्टली WhatsApp के पास पहुंचा रहे हैं। यदि आप ये कंडीशन, ये पॉलिसी, ये टर्म एंड कंडीशन आप एग्री करते हैं तो। Your contacts, मैंने पहले ही बताया, आपका जितना कॉन्टेक्ट्स है सब कुछ उसके पास शेयर है। यदि आप बिजनेस अकाउंट खोल के रखे हैं तो जो प्रोडक्ट आप पब्लिक के पास पहुंचा रहे हैं वो टोटल डिटेल्स आप उसको, मतलब आपकी टोटल इंफॉर्मेशन आप उसको देंगे, तभी आप WhatsApp यूज कर पाइएगा, अदरवाइज नहीं यूज कर पाइएगा। Third party service providers, third party services, मतलब टोटल मैंने आपको इसके पहले भी इन शॉर्ट डिस्कस किया है। तो आप सारी चीज़ें आप WhatsApp को देंगे। यदि आप WhatsApp यूज़ करते हैं तो आप एग्री करके आप कंटिन्यू करेंगे तो आप सारी इन्फॉर्मेशन उसको देंगे, वो अपने आपकी इन्फॉर्मेशन को जो कि सिक्योर होना चाहिए, जो कि एनक्रिप्टेड होना चाहिए, वो क्या होगा, शेयर करेगा। अब वो ऐसा गारंटी नहीं है कि आप सिर्फ इंडिया भर में आपके इन्फॉर्मेशन मूव करते रहेंगे, वो आउट ऑफ इंडिया भी जा सकता है, यूके जा सकता है, यूएस जा सकता है, कहीं भी जा सकता है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको जानना सबसे बड़ी बात है कि आपको जानना जरूरी है कि टर्म एंड कंडीशंस क्या है, उसमें क्या क्या है, और बाकी आप हमारे वीडियो से one by one line by line पढ़ के आप समझ सकते हैं। और ये Facebook से भी टाई अप है दोस्तों, आपके सारे डिटेल्स वो Facebook को शेयर करेगा। यदि मान लीजिए आप कोई मीडिया फाइल शेयर करते हैं तो वो देखेंगे बाय डिफ़ॉल्ट कि हम हमने शेयर किया अपने किसी पर्सनल रिलेटिव्स के पास, पता चला वो Facebook में आ गया। आप कौन से चीज़ ज़्यादा शेयर करते हैं उसके अकॉर्डिंग आपके मोबाइल पे एड्स आएंगे, उसके अकॉर्डिंग आपके Facebook पे सारी डिटेल्स आएंगी। तो सारी इन्फॉर्मेशन आपसे लेके वो उसका मिसयूज़ भी कर सकता है। ठीक है, जितनी फाइल मैं जैसे सपोज कर लीजिए आप किसी पर्टिकुलर फोटोज़ या मीडियाज कुछ भी आप शेयर करते हैं, उसे वो उससे यदि आप अपना इन्फॉर्मेशन उसके पास शेयर कर रहे हैं तो वो जानेगा कि नहीं आपका पास जो आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है वो आप ये चीज़ सबसे ज़्यादा देखना पसंद करते हैं, तो वो उसी के अकॉर्डिंग आपको एड्स देगी, मतलब कंपनी एड्स देंगे। आप देखिए, आप देखिएगा, और उसका यूज़ भी माने बेटर यूटिलाइजेशन भी हो सकता है, उसका मिस यूज़ भी हो सकता है, आपके डेटा का मिस यूज़ भी हो सकता है। इन द सेंस यदि मान लीजिए आप किसी प्राइवेट किसी पर्सन को प्राइवेटली कुछ भेजना एसएमएस करना चाहते हैं या कुछ मीडिया फाइल्स भेजना चाहते हैं, आप नहीं भेज पाइएगा। वो आपको लगेगा कि नहीं ये सिर्फ हम पर्सनली उसको भेज रहे हैं, लेकिन नहीं, वो डेटा WhatsApp के पास पूरा क्लियर है, आप कौन सी चीज़ क्या आप किसको फॉरवर्ड कर रहे हैं, मतलब टोटल इंफॉर्मेशन आप उसको अब से यदि एग्री करते हैं तो WhatsApp को शेयर करें। WhatsApp, Facebook से, इंस्टाग्राम को, सब पूरा टोटल टाई अप है, आपका सारा इंफॉर्मेशन छिटकते रहेगा, मतलब कि सब कोई देखते रहेगा, सभी जगह जाते रहेगा। ये सब सारा सर्विस सेटिंग है, मतलब आप जो भी चीज़ें आप चेंज करना चाहेंगे सारी चीज़ें, यदि आप फर्स्ट पहले आप इस नाम से यूज़ करते थे, अब सेकंड टाइम दूसरे नाम से यूज़ करिएगा, सारी डिटेल्स आप मतलब आपका सारी डिटेल्स उसके पास वन बाई वन करके जाती रहे, वन बाई वन करके सारी डिटेल्स। आप जो भी एक्टिविटी करिएगा, अपना प्रोफाइल चेंज करिएगा, कोई सेटिंग में आप चेंजिंग लाइएगा, चेंज करिएगा, सारी डिटेल्स आपकी डिटेल्स जो है उसके पास जाती रहेगी।
मतलब आपका जो प्रोटेक्शन था पहले बहुत ज़्यादा था, अब दोस्तों प्रोटेक्शन एकदम लो हो गया है। मतलब आपका आपके डेटा का कोई हाईली सिक्योरिटी नहीं है कि आपका डेटा सिक्योर है। आप जो पर्सनल इंफॉर्मेशन या मैसेजेस कर रहे हैं, मीडिया फाइल्स ट्रांसफ़र कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, अब वो सिक्योर नहीं है, एकदम सिक्योर नहीं है। अब वो जाएगा WhatsApp के पास, पहले जो कि नहीं जाता था 2020 तक, लेकिन नए पॉलिसी के अकॉर्डिंग सारी डिटेल्स आपका उसके पास WhatsApp के पास जाएगी। WhatsApp, इंस्टाग्राम, Facebook सभी के संग शेयर करेगी और उसी के अकॉर्डिंग आपके पास एड्स आएंगे या उसी के अकॉर्डिंग और भी कुछ आएंगे, या फिर आपका डिटेल्स जो है कहीं कहीं शेयर होगा, उसी के अकॉर्डिंग आपके पास कॉल भी आ सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों, इसके बहुत डिसएडवांटेज है। आपका सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों कि हमारा जो इन्फॉर्मेशन है वो सिक्योर होना चाहिए, हमारे पास ही रहना चाहिए, ना कि पूरी दुनिया में घूमना चाहिए। तो ये जो नए पॉलिसी के हिसाब से दोस्तों ये थे सारे टर्म एंड कंडीशंस जो कि WhatsApp ने बनाया है और अभी ये सबसे ज़्यादा चर्चित है क्योंकि इस पॉलिसी के अकॉर्डिंग तो हमारा डेटा आप सिक्योर नहीं रहेगा। अब हमें समझना है कि हमें इस पॉलिसी के अकॉर्डिंग WhatsApp को कंटिन्यू करना है या 8 फरवरी कंटिन्यू करना है या नहीं करना है। और 8 फरवरी तक यदि आप इस टर्म एंड कंडीशन को एग्री नहीं करते हैं तो आप WhatsApp यूज़ नहीं कर पाइएगा। दोस्तों समझना आपको है, मैंने समझा दिया अपने ऑडियंस को। जो नई चीज़ें आती है मैं ऐसी ही वीडियोस लेके आता रहता हूँ, नई चीज़ें आपको समझाते रहता हूँ। जो भी आपको बेटर लगे आप उससे समझिए और उससे अपने उसके अकॉर्डिंग कंटिन्यू करिए, है ना दोस्तों। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो पे लाइक जरूर करिएगा, चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, कमेंट करके हमें बताइएगा कि हमारी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको कैसी लगी, है ना दोस्तों। Thank you, नमस्कार, thank you दोस्तों।